देखें इस एग्जांपल में क्या बोल रहा है। A drunkard walking in a narrow lane takes five step forwards and three steps backward. पाँच स्टेप आगे चल रहा है एक ड्रंकार्ड और थ्री स्टेप वापस आ रहा है। Followed again by five step forward and three step backward, और ये प्रोसेस चलता रहा है, so on and so on. और ईच स्टेप, हर एक स्टेप की जो लेंथ बोल रहा है ये वन मीटर की है और उसको कवर करने में एक सेकंड ये लगाता है। तो मतलब इसकी जो वेलोसिटी होगी वो वन मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से ये चल रहा है। पूरा ये जो सिचुएशन दी है यहाँ पे आपको इसका एक्स टी ग्राफ ड्रा करना है इसके मोशन का, और determine graphically and otherwise how long drunkard takes to fall in a pit 13 meter away from the start. तो 13 मीटर उसके स्टार्ट से, जहाँ से उसने स्टार्ट किया वहाँ से 13 मीटर की डिस्प्लेसमेंट पे एक पिट है, तो उस पिट में वो कब गिरेगा वो भी आपको बताना है। देखिए इसको एनालाइज करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें तो इसकी अगर मैं वेलोसिटी लिखता हूँ बच्चे, इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? इसकी वेलोसिटी होगी v इक्वल टू, क्योंकि वन मीटर ये कवर कर रहा है वन सेकेंड में, तो वन मीटर पर सेकेंड की इसकी वेलोसिटी होगी। तो मान लीजिए इसने स्टार्ट किया है t इक्वल टू ज़ीरो पे, अगर इसने स्टार्ट किया है तो यहाँ पे ये इसके स्टेप हम बनाते हैं। तो ये आपका जब टाइम है इसका ज़ीरो और यहाँ पे x की वैल्यू कितनी है zero, x equal to zero से स्टार्ट है। ये आपका first step, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve और ये आपका आ गया थर्टीन। तो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x equal to thirteen metre. ठीक है, t equal to zero second से इसने स्टार्ट किया है। अब ये बोल क्या रहा है, ये बोल रहा है कि पहले पाँच स्टेप वो आगे जाएगा, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन, चार और पाँच। जब बच्चे पाँच स्टेप ये आगे जाएगा तो यहाँ पे इसकी t की वैल्यू हो जाएगी फाइव सेकेंड, क्योंकि एक स्टेप को एक सेकेंड लगा रहा है वो, तो फाइव सेकेंड, पाँच स्टेप आगे गए और तीन स्टेप वापस आ रहा है, तो एक, दो और तीन, तीन स्टेप, और इन तीन स्टेप को वापस आने में इसको कितना डिस्टेंस, क्या बोलते हैं, कितना टाइम लगेगा, तीन सेकंड और लग गए, तो पाँच तो पहले ले लिए इसने और तीन और, तो यहाँ पे इसका जो टाइम हो जाएगा वो हो जाएगा एट सेकेंड। तो एट सेकेंड में अब इस पोजीशन पे है ये, तो यहाँ से अगर आप लोग देखो तो कितना, कितने दूरी होगी, एक स्टेप एक मीटर की, ये एक और ये एक, यहाँ पे x कितना होगा टू मीटर, मतलब एट सेकेंड में ये टू मीटर चल रहा है। अब देखें नेक्स्ट नेक्स्ट फाइव सेकंड में फिर आगे जाएगा, यहाँ से एक स्टेप, दो स्टेप, तीन, चार और ये पाँच आगे, पाँच आगे, ठीक है। तो यहाँ से पाँच आगे गया तो पाँच सेकंड लगाए इसने, और आठ में अगर आप पाँच ऐड करोगे तो हो जाएँगे थर्टीन। तो यहाँ पे जो टाइम होगा आपका कितना होगा, थर्टीन सेकेंड। अब थर्टीन सेकेंड है, फिर ये तीन स्टेप वापस आता है, एक स्टेप, दो स्टेप और ये तीन स्टेप, ये तीन स्टेप वापस आ गया। थर्टीन में तीन और ऐड करोगे तो यहाँ टाइम होगा आपका सिक्सटीन सेकेंड, और यहाँ पे x की वैल्यू होगी आपके पास फोर मीटर। तो यहाँ से सिंपली हमें देख के एनालाइज कर सकते हैं कि हर एट सेकेंड में ये टू मीटर कवर कर रहा है, तो सिक्सटीन सेकेंड में हो गया फोर, तो ट्वेंटी फोर में हो जाएगा सिक्स, ट्वेंटी फोर में सिक्स हो जाएगा और थर्टी टू में कितना हो जाएगा एट, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये ड्रा करते हैं, लिखते हैं पहले ये सिचुएशन, ध्यान दें आप लोग। तो इसने स्टार्ट किया t इक्वल टू जीरो से, t इक्वल टू जीरो से लेके जब टाइम हो जाता है t equal to eight second, तो इसकी जो डिस्प्लेसमेंट आ रही है मान लीजिए वो कितने है आपके पास, x की वैल्यू कितनी आ रही है टू मीटर। यहाँ पे हम लोग इसको एक्स वन ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना आया है, यहाँ से लेके यहाँ तक टू मीटर। फिर उसके बाद जब टाइम हो जाता है एट से लेके सिक्सटीन तक, time eight to t equal to sixteen second, तो आपने देखा यहाँ पे x की वैल्यू कितनी आई आपके पास फोर मीटर। फिर उसके बाद बच्चे अगर मैं यहाँ लिखता हूँ टाइम सिक्सटीन से लेके मुझे एट का एट इसमें और ऐड करने हैं, सिक्सटीन से लेके t equal to twenty four second, तो ये कितना कवर करेगा distance, x three equal to six metre. वैसे ही t equal to twenty four second to t equal to thirty two second, यहाँ पे आपके पास एक्स फोर की वैल्यू आ जाएगी सिक्स और टू और ऐड हो जाएगा एट मीटर, ठीक है। अब बच्चे जब ये एट मीटर की दूरी पे होगा, मान लीजिए ये x यहाँ पे फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है और ये एट है, यहाँ पे x की वैल्यू कितनी है एट मीटर। अब उसके बाद नेक्स्ट पाँच स्टेप ये आगे जाएगा, एक दो तीन चार और पाँच, जब पाँच स्टेप आगे चला गया तो थर्टीन मीटर आगे, तो यहाँ तो ये गिर जाएगा, यहाँ पे ये क्या हो जाएगा गिर जाएगा, तो इसको तो वापस आएगा ही नहीं। तो यहाँ पे तो सिर्फ पाँच ही आप लोग टाइम ऐड करोगे यहाँ पे, और थर्टी टू में पाँच और हम ऐड करेंगे, t equal to थर्टी टू सेकेंड से लेके t equal to thirty seven second आएगा हमारे पास। और x5 की वैल्यू आपके पास आ रही है थर्टीन मीटर। ये क्योंकि पाँच आगे जाएगा जब यहाँ से लेके आगे गया पाँच तो ये वापस तो आएगा ही नहीं, यहाँ पे गिर जाएगा। तो यहाँ हमें दिख रहा है कि जब टाइम हो जाता है thirty seven second, thirty seven second पे ये क्या हो जाएगा, फॉल्स इन पिट, इसमें ये गिर जाएगा। अब मुझे यहाँ पे एक प्रॉपर स्केल लेके इसका एक्सटी ग्राफ बनाना है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया हमें कि जब टाइम कितना हो जाता है थर्टी सेकेंड सेकेंड पे ये गिरेगा, जो इसके स्टार्टिंग पॉइंट से थर्टीन मीटर की दूरी पे जो एक पिट है वहाँ पे ये गिर रहा है। तो अभी हम लोग यहाँ पे इसका एक्सटी ग्राफ बनाएँगे। नेक्स्ट स्लाइड पे आना पड़ेगा हम लोगों को। देखें शाबाश, देखिए अब इसका हम एक्सटी ग्राफ बनाएँगे यहाँ पे। तो वाई डायरेक्शन के अलांग हम लोग डिस्प्लेसमेंट ले लेंगे और एक्स डायरेक्शन के अलांग हम लोग टाइम ले लेंगे। टाइम सेकंड में है और डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे मीटर में है और यहाँ पे ये ओरिजिन है इसका, ठीक है। तो मान लीजिए जो टाइम का जो स्केल है फाइव फाइव का ले लेते हैं। यहाँ पे टाइम हो रहा है five second, ten second, fifteen second, twenty, twenty five, thirty, thirty five और फोर्टी, थर्टी सेवन तक तो हमारा काम होगा। और यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट लेते हैं हम लोग, तो डिस्प्लेसमेंट ले लेते हैं, मान लीजिए टू टू का ले लेते हैं, two four six eight ten twelve और फोर्टीन, थर्टीन तक हम लोगों ने जाना है। तो अब ध्यान दें आप लोग यहाँ पे, तो t equal to zero पे इसने स्टार्ट किया था और पहले पाँच स्टेप ये कहाँ जा रहा है, आगे जा रहा है, है ना। तो पाँच स्टेप और जो इसकी वेलोसिटी है वन मीटर पर सेकंड की स्पीड की वेलोसिटी है इसकी, है ना, और यूनिफॉर्म वेलोसिटी है इसकी। तो यहाँ से आप लोग जाएगा ये टाइम फाइव सेकंड पे ये कितना कवर करेगा, फाइव सेकंड तक कितना कवर करेगा, फाइव मीटर। तो फाइव आपका यहाँ पे होगा और ये यहाँ तक आएगा ग्राफ आपका, ये आ जाएगा। यहाँ पे ये इसको हम दूसरे कलर से बनाएँगे। ये पहले जा रहा है इस तरह से, ये चला गया। यहाँ पे जो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या होंगे? फाइव और फाइव। अब यहाँ तो टाइम हो गया आपके पास फाइव सेकेंड, उसके बाद ये वापस नीचे की तरफ़ आ रहा है बैकवर्ड, है ना? तो कितना आएगा? तीन स्टेप। तो यहाँ पे x भी फाइव है आपके पास और y भी फाइव है। अब तीन नीचे आ रहा है, तीन कितना आ रहा है बच्चे? ये नीचे आ रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों के पास टाइम कितना हो जाएगा? एट सेकेंड, क्योंकि पाँच में तीन और ऐड करोगे आप लोग एट सेकेंड, और पाँच में ये तीन स्टेप नीचे आ रहा है तो कहाँ तक पहुंचेगा? टू तक। तो ये यहाँ तक आ जाएगा, ये यहाँ तक। तो यहाँ से इसका ग्राफ होगा बच्चे इस तरह से। यहाँ पे जो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या होंगे? X में कितना है? एट टाइम है और टू इसने डिस्प्लेसमेंट की है। फिर उसके बाद फिर फाइव स्टेप आगे जाएगा। एट में आप लोग अगर फाइव ऐड करोगे तो टाइम जाएगा आपके पास थर्टीन तक, और टू में जब आप लोग फाइव ऐड करोगे, ठीक है, टू में अगर आप लोग फाइव ऐड करोगे तो कहाँ जाएगा? सेवन तक। तो सेवन हम लोग यहाँ तक बनाते हैं और थर्टीन यहाँ तक आ जाएगा। ये आपका आ रहा है, इसको हम इसी कलर से बनाते हैं। ये आ गया यहाँ तक सेवन, एट से थोड़ा सा नीचे लेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे टाइम होगा उस टाइम पे t equal to thirteen second, और यहाँ पे टाइम कितना होगा? T equal to eight second. अब यहाँ पे जो आपके पास कोऑर्डिनेट्स होंगे, x कितना है? थर्टीन, और y कितना है आपके पास यहाँ पे? सेवन। ठीक है, y मतलब जो y डायरेक्शन में लिया हुआ आपने डिस्प्लेसमेंट। फिर उसके बाद बच्चे तीन स्टेप फिर नीचे आएगा, जब तीन स्टेप ये नीचे आ रहा है तो टाइम तीन सेकंड और ऐड कर दो तो टाइम पहुँच जाएगा सिक्सटीन तक, और सेवन में से अगर आप लोग तीन निकालोगे तो पहुंचोगे फोर पे। तो यहाँ से ये आ जाएगा यहाँ पे सिक्सटीन हम लोग यहाँ जैसे ले लेते हैं। उसके बाद ग्राफ आ गया आपके पास ऐसे। यहाँ पे जो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे, x होगा यहाँ पे सिक्सटीन और y डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है वो आ गया आपके पास यहाँ पे फोर। फिर उसके बाद फाइव स्टेप और आगे जाएगा तो सिक्सटीन में फाइव ऐड करोगे तो ट्वेंटी वन सेकेंड, और फोर में फाइव ऐड करोगे तो ये पहुंचेगा नाइन तक। तो हम इसको यहाँ जैसे बनाएँगे, ये आ गया आपके पास। यहाँ पे x आपके पास होगा ट्वेंटी वन, x की वैल्यू बच्चे आपके पास होगी यहाँ पे ट्वेंटी वन और y की वैल्यू हमारे पास होगी यहाँ पे सिक्स। यहाँ से चलते हैं ऊपर की तरफ़ 14 में अगर आप लोग 16 में सॉरी 16 में 5 ऐड करोगे तो टाइम हो जाएगा 21 21 हमने यहाँ तक ही लेना है। इसकी कर्व थोड़ी मुझे इस तरह से बनानी है। ये आ जाएगा आपके पास यहाँ पे जो टाइम है वो मुझे 21 सेकंड लेना है। और फोर में अगर आप फाइव ऐड करोगे तो यहाँ कोऑर्डिनेट्स होंगे 21 और 9 फिर उसके बाद तीन स्टेप ये नीचे आ रहा है। 21 में थ्री ऐड करोगे तो आ जाएगा आपके पास 24 सेकंड तक। और तीन ऐड करोगे तो ये पहुंचेगा सिक्स पे, यहाँ पे पहुंचेगा। तो यहाँ पे इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे, ये आ गया आपके पास, यहाँ 24 हो गया टाइम और सिक्स हो गया डिस्प्लेसमेंट। अब यहाँ पे 24 में 5 ऐड करेंगे तो ये कहाँ जाएगा, टाइम जाएगा आपके पास 29 तक, 29 तक टाइम जाएगा। और 6 में अगर आप लोग यहाँ पे 5 ऐड करोगे तो आपके पास ये हो जाएगा 11। तो ये 12 से थोड़ा सा नीचे चलेंगे हम लोग यहाँ पे, और ये 29 यहाँ पे, ये आपका ग्राफ आएगा इस तरह से। यहाँ पे आपके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो होंगे 29 और 11। उसके बाद बच्चे तीन स्टेप ये नीचे आ रहा है, 29 में तीन ऐड करो टाइम, तो टाइम हो जाएगा आपके पास 32। तो यहाँ पे 32 तक आओ और डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी 8, 8 और 32 ये आ गया आपके पास यहाँ तक। यहाँ पे जो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे वो होंगे आपके पास 32 और 8। फिर उसके बाद ये 5 स्टेप ऊपर जा रहा है, 32 में 5 ऐड करोगे तो आपके पास हो जाएगा टाइम 37, और 8 में 5 ऐड करोगे तो ये हो जाएगा 13, यहाँ तक आएगा ये। ये आ गए बच्चे यहाँ पे आपके पास जो एक्स डायरेक्शन में जो टाइम है वो आएगा 37 और ये आएगा 13, यहाँ पे ये गिर जाएगा। तो यहाँ पे टाइम है आपके पास 37 सेकेंड। तो ये आपका ग्राफ आ रहा है एक्स टी ग्राफ जो इसने हमें पूछा है, 37 सेकेंड पे ये गिर जाएगा।